आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फ़ोटो देख रहे होंगे और इसका नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा। इसका नाम है देखिए hafiz muhammad saeed। और आप समझ रहे हैं, जो आपने सुना होगा मुंबई आतंकी हमला या उधमपुर पर हमला या गुरुद्वा-, गुरुदासपुर पर हमला, मुंबई ट्रेन विस्फोट, दिल्ली सीरियल ब्लास्ट, अक्षरधाम पर हमला, संसद भवन पर हमला, लाल किले पर हमला, इन सभी में इसी का हाथ माना जाता है। और आपको मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान ने, अभी पाकिस्तानी एक एंटी टेरर कोर्ट है, इसे 31 साल की सुनाई, सजा सुनाई गई है। कितने? 31 साल की, और 3,40,000 रुपये का जुर्माना भी लगाया हुआ है। और आपको बता दूं पाकिस्तान ने इस पर 70 करोड़ रुपए का इनाम रखा हुआ है। और आप सभी जानते हैं कि भारत की भी मोस्ट वांटेड सूची में शामिल है और भारत को भी इसकी तलाश है एक लंबे समय से, आप सभी जानते हैं इस बात को। तो आज हम लोग मोहम्मद जो सईद है या hafiz saeed है, इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। आखिर ये है क्या, कौन है ये और अभी कहाँ रह रहा है। और आप, आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान की सजा का कोई मायने नहीं रखता है। वही हाल हो गया कि आप देखिए कि उसे कभी बोल देते हैं कि गिरफ्तार कर लिया गया और कभी आप देखते हैं कि वो खुला छूट कर, छूटा हुआ घूमता रहता है। अगर इतना ही उसे अगर पाबंदी लगानी थी तो आप देखिए कि पाकिस्तान भारत को सौंपता तो शायद हम लोग अच्छी तरह से खातिरदारी कर सकते थे। पाकिस्तान तो उनका घर का मामला है, समझ रहे हैं। तो इसके अगर हम लोग जन्म की बात करें तो आप देखेंगे कि इसका परिवार पहले हरियाणा में रहता था। भारत map देख रहे हैं ना आप लोग, तो ये आप देखेंगे हरियाणा में इसका परिवार रहता था और ये पढ़ा लिखा है, आप समझ रहे हैं, ये हरियाणा और ये पाकिस्तान चला जाता है इसका परिवार। और आप देखेंगे hafiz saeed आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा का संस्थापक है और पाकिस्तान में वो जमात-उद-दावा नामक संगठन भी चलाता है। और हाफिज, hafiz saeed की अगर हम लोग जन्म की बात करें तो 5 जून 1950 को पाकिस्तान के सरगोधा पंजाब में हुआ था इसका जन्म। और इसकी पत्नी का नाम मैमूना सईद है और बेटे का नाम तलहा सईद है। और आपको बता दूं भारत पाकिस्तान के बंटवारे के समय उसका परिवार हरियाणा के हिसार जिले हिसार से लाहौर चला गया था और ये पाकिस्तान में यानी कि भारत में इस्लामिक स्टेट बनाना चाह रहा था, आप समझ रहे हैं। और इसी में आप देखिए किस तरह की कट्टरपंथी संगठनों को हमारे यहाँ शरण देता रहा, हमारे यहाँ आतंकी संगठन भेजता रहा और हमले करवाता रहा।
तो इसमें अगर आप लोग देखें तो ये इंजीनियरिंग इंजीनियर था और भारत में चाहता था इस्लामिक शासन। हाफिज मूल रूप से इंजीनियर है, यानी कि पढ़ा लिखा है और अरबी भाषा का प्रोफेसर भी रह चुका है। अमेरिकी सरकार की website rewards for the justice में भी हाफिज सईद को जमात-उद-दावा और अहले हदीद और लश्कर ए तैयबा का संस्थापक बताया गया है। और अहले हदीद एक ऐसा इस्लामिक संगठन है जिसकी स्थापना भारत में इस्लामिक शासन लागू करने के लिए की गई थी। और आप देखिए कि इसका हमेशा भारत टारगेट रहता है, पता नहीं क्यों, ठीक है। और एक लंबे समय से आपने देखा होगा 2014 में जब प्रधानमंत्री मोदी साहब आए हुए थे हमारे, तो उन्होंने कहा था कि हम सईद को ले आएंगे, हाफिज सईद को ऐसा करेंगे, उसकी खोज करेंगे, लेकिन अभी तक ऐसा हो नहीं पाया है। लेकिन आप देखते हैं पाकिस्तान में कई बार देखा गया है। भारत की मोस्ट वांटेड सूची में शामिल है। हाफिज, हाफिज सईद 2008 26/11 में मुंबई में हुए एक सिलसिलेवार बम धमाकों का मास्टरमाइंड था और इस हमले में 6 अमेरिकियों सहित एक सौ चौंसठ लोगों की मौत हो गई थी। और 2006 में मुंबई ट्रेन हमलों धमाकों में भी हाफिज सईद का हाथ था। और 2001 में भारतीय संसद तक को सईद ने निशाना बनाया था। वो एनआईए की मोस्ट वांटेड सूची में भी शामिल है। और मुंबई हमले के बाद भारत ने पाकिस्तान से उसे सौंपने को कहा था, लेकिन पाकिस्तान लगातार सईद को आतंकी मानने से इनकार करता रह रहा है। और भारत समेत अमेरिका, ब्रिटेन, यूरोपीय संघ, रूस और ऑस्ट्रेलिया इनके दोनों संगठनों पर प्रतिबंध, प्रतिबंध कर चुका है। इसके दोनों जो संगठन है ना, उसे प्रतिबंध कर चुका है। और आप देखिए कि हमारे यहाँ आदमियों को मार रहा है, आतंकी हमले करवा रहा है, पाकिस्तान कह रहा है कि वो आतंकी नहीं है। तो आप समझिए कि अपनी भी खस्ता हालत है और दूसरे को वही हाल है कि ना खुद खाइए ना दूसरे को खाने दीजिए। पाकिस्तान की वही हालत है कि खुद तो बर्बाद है ही और हमारे देश को भी आप देखिए समय समय पर बर्बाद करने की कोशिश करता रहता है, लेकिन कुछ हाथ लगने वाला नहीं है। उन्नीस सौ उन्यासी में ओसामा के उस्ताद से की थी इसने मुलाकात। उन्नीस सौ उन्यासी में सईद अफगानिस्तान के मुजाहिद अब्दुल रसूल सैयब के प्रशिक्षण शिविर में शामिल हुआ था। वहां उसकी मुलाकात अल कायदा के संस्थापक सदस्य अब्दुल्ला आजम से हुई थी, अज्जम से, और जिसने ओसामा बिन लादेन को भी पढ़ाया था। तो इस तरह की शिक्षा भी ले चुका है। और अमेरिका ने घोषित कर रखा है उस पर 70 करोड़ का इनाम। कितना? 70। 2008 में मुंबई में हुए हमलों में 6 अमेरिकी नागरिकों की मौत हो गई थी। और 2012 में अमेरिका ने उसके सिर पर बार दस बिलियन डॉलर, लगभग 70 करोड़ रुपए का इनाम घोषित कर दिया है। हालांकि सईद ने अमेरिका की इस घोषणा को हास्यास्पद करा दिया है। और आप देखेंगे 2014 में एक साक्षात्कार में सईद ने कहा कि मुंबई हमलों में से उसका कोई लेना देना नहीं है। ये लोग आप देखिए कि आतंकी हमले को अंजाम दे देंगे और फिर अपने हाथ खड़े कर देंगे।
इंटरपोल का रेड कॉर्नर नोटिस, भारत के आग्रह पर इंटरपोल ने हाफिज सईद के खिलाफ 25 अगस्त 2009 को रोड कॉर्नर नोटिस भी जारी किया हुआ था। रेड, रेड कॉर्नर नोटिस के बावजूद वो पाकिस्तान में खुलेआम घूमता दिखाई देता है। उसे पाकिस्तान में खुले घूमने और सभाएं करने की भी आज़ादी मिली हुई है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ईमानदार पाकिस्तान है कि आप देखिए एक सजा सुना दी फिर भी आप देखिए वो बाहर बना रहेगा। 2017 में हुआ था नज़रबंद, फिर हुआ हुई थी रिहाई। 2017 की शुरुआत में पाकिस्तान सरकार ने जमात-उद-दावा के खिलाफ कार्रवाई शुरू की थी। उस खिलाफ कार्रवाई में सईद को नज़रबंद कर दिया गया था। बाद में सईद को नवंबर 2017 में रिहा कर दिया गया था। इसके बाद जुलाई 2018 में पाकिस्तान को A T F A T F की ग्रे सूची में डाल दिया गया था। लेकिन फिर भी आप देखिए पाकिस्तान सुधरने का नाम नहीं लेता है। और पाकिस्तान की तो कभी-कभी तुलना उस कुत्ते की पूंछ के से की जा सकती है कि आप देखिए उसे 12 महीने कितने कहते हैं कि पुंगैया में डालो, यानी कि आप उसकी पूंछ को सीधा करने की कोशिश करिए, हो ही नहीं सकती है। जितने बार आप देखिए पाकिस्तान ने हमसे टकराने की हिम्मत की है, यानी कि आप देखिए पाकिस्तान ने भारत से, और हर बार पाकिस्तान को मुँह की खानी पड़ी है। 1971 में आप देखिए पाकिस्तान से टक्कर ली, पाकिस्तान के दो, पाकिस्तान ने हमसे टक्कर ली भारत से, भारत ने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे। बांग्लादेश नया देश उभर के आया हुआ था, आप सभी जानते हैं। पहले जो बांग्लादेश है ना, ये पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। इंदिरा गांधी के समय हमारी पाकिस्तान से लड़ाई दी होती है भारत की, और भारत के दो टुकड़े किसके, पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए जाते हैं। तो यही कहानी है, भारत पाकिस्तान के दो टुकड़े कर देता है और एक नया देश उभर के बांग्लादेश आता है। ये भी हमारा पड़ोसी ही है, क्या है, पड़ोसी ही है। सईद की दोबारा गिरफ्तारी हुई। जेयूडी प्रमुख सईद को 17 जुलाई 2019 में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट सीटीडी द्वारा एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया था। उस समय वह लाहौर से गुजरांवाला की यात्रा कर रहा था। गिरफ्तारी से पहले लाहौर, गुजरांवाला, मुल्तान, फैसलाबाद और सरगोधा के पुलिस स्टेशनों पर सईद और अमीर अब्दुल्ला रहीम मक्की सहित जेडी जीडी जेयूडी नेताओं के खिलाफ 23 एफआईआर दर्ज की गई थी। सभी पर आतंकवाद के वित्त पोषण का आरोप भी लगा था। इसके बाद सईद को आतंकवाद के वित्त पोषण, मनी लॉन्ड्रिंग के साथ साथ अवैध भूमि हत्याने से संबंधित लगभग 29 मामलों में नामजद किया गया था। और आप देखिए इन मामलों के पीछे आप कहते हैं कि सईद का हाथ था, जो हाफिज सईद था ना, इसी का हाथ माना जाता है। फिर चाहे आप देखिए 15 अगस्त 2000, माफ करिए 5 अगस्त 2015 का उधमपुर हमला हो, ये जम्मू कश्मीर के उधमपुर में तीन आतंकी आतंकियों आतंकियों ने सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के काफिले पर हमला किया था और इसमें हमारे दो जवान शहीद हो गए थे और जवाबी कार्रवाई में दो आतंकी मारे गए थे। एक पाकिस्तानी आतंकी आतंकी नवेद को गिरफ्तार कर लिया गया था, तो इसमें भी इसी का हाथ माना गया था।
27 जुलाई 2015 को गुरदासपुर हमला, तीन पाकिस्तानी आतंकवादियों ने पंजाब के गुरदासपुर जिले में एक थाने पर हमला बोला दिया था। इसमें एक पुलिस कप्तान, सुपरिटेंडेंट और पुलिस और होमगार्ड के तीन जवान शहीद हुए थे। जवाबी कार्रवाई में तीनों आतंकी ढेर हो गए थे। और आप देखिए कि 26 ग्यारह मुंबई आतंकी हमला, ये 2008 में 26 ग्यारह यानी कि 26 नवंबर को जो लश्कर ए तैयबा के 10 आतंकी समुद्री रास्ते से मुंबई में दाखिल हुए थे। उन्होंने अलग अलग जगहों पर एक सौ चौसठ बेगुनाह लोगों की जान ली थी और इस भीषण हमले में 308 लोग जख्मी भी हुए थे। हमलावरों में एक आतंकी अजमल कसाब को जिंदा पकड़ा गया था और बाद में उसे फांसी की सजा भी दी गई थी। फिर आप देखेंगे 11 जुलाई 2006 का मुंबई ट्रेन विस्फोट। मुंबई की लोकल ट्रेन में सात सीरियल बम धमाके हुए थे और यह उन्नीस सौ तिरानवे के बाद मुंबई में हुआ बड़ा आतंकी हमला था और सभी धमाके लोकल ट्रेनों के फर्स्ट क्लास कोच में प्रेशर कुकर में रखे गए थे। जांच के बाद बताया पाया गया कि इस हमले में प्रतिबंधित संगठन इंडियन मुजाहिदीन का हाथ था, जिसमें लश्कर ने प्रमुख रूप से सहयोग दिया था। फिर आप देखेंगे 29 अक्टूबर 2005 को दिल्ली सीरियल ब्लास्ट। दिल्ली की राजधानी दिल्ली में हुए इन सीरियल बम धमाकों ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा ने दिल्ली में तीन जगह धमाक धमाके किए थे। पहाड़गंज बाजार, सरोजनी नगर मार्केट, गोविंदपुरी में हुए इन धमाकों में बासठ लोग मारे गए थे और करीब आप देखेंगे 210 घायल हुए थे। और 2002 का जो 24 सितंबर 2002 का अक्षरधाम हमला, लश्कर ए तैयबा और जैश ए मोहम्मद के दो आतंकियों ने गुजरात के गांधीनगर में अक्षरधाम मंदिर पर हमला कर दिया था और इन आतंकी आतंकियों ने मंदिर में हथियार और हथगोलों से हमला किया था। हमलावरों को एनएसजी कमांडो ऑपरेशन में मार गिराया गया था और इस हमले में 30 लोग हमारे देश के मारे गए थे। और फिर आप देखेंगे 13 दिसंबर 2001 को संसद पर जो हमला हुआ था, लश्कर के आतंकियों ने इस दिन देश की संसद पर हमला किया था और दिल्ली पुलिस के जवानों ने बहादुरी से उनका सामना करते हुए पाँच आतंकियों को ढेर कर दिया था। इस कार्रवाई में आठ पुलिसकर्मी भी हमारे शहीद हुए थे। हमले को पाकिस्तान ने बैठ में बैठे लश्कर और जैश ए मोहम्मद के आकाओं के इशारे पर अंजाम दिया गया था। फिर आप देखेंगे 22 दिसंबर 2000 सन 2000 को लाल किले पर जो हमला हुआ था, ये लश्कर ए तैयबा के छह आतंकियों ने रात में लाल किले पर हमला किया था और इस हमले में सेना के दो हमारे जवान शहीद हो गए थे, एक अन्य की मौत हुई थी। और हमले के ठीक बाद पुलिस दिल्ली पुलिस ने जामिया नगर में हुए मुठभेड़ में मोहम्मद आरिफ और उनकी पत्नी को गिरफ्तार किया गया था। आरिफ की मौत की सजा सुनाई गई थी और मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन था। तो यही रहा है अभी तक इनका रिकॉर्ड। और आप देखिए कि ये पाकिस्तान में भी ऊधम मचाते रहते हैं।
समझ रहे हैं आप लोग? तो हाफिज, हाफिज मोहम्मद सईद, फिर से कह रहा हूँ, अब देखिए पाकिस्तान ने सज़ा सुनाई, क्या हुआ क्या नहीं हुआ है मुझे नहीं लगता है कि देखिए ज़्यादा कुछ मायने रखता है। अगर भारत को सौंप देता तो यहाँ सज़ा सुनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, वैसे ही भारत अच्छी तरह से खातिरदारी उसकी कर देता। तो यही कहानी है हाफिज, हाफिज मोहम्मद सईद की।